सो, दोस्तों मेरे पास एक कमेंट आया था कि क्लॉक सेटिंग बताएं प्लीज़। तो रिमोट के ऊपर आपको पता है सारी सेटिंग्स मैंने आपको एक वीडियो है मेरी अभी जो अब अगर आपने नहीं देखी तो वो जाकर अभी देख सकते हैं। उसमें मैंने प्रॉपर वे से रिमोट के पूरे फंक्शंस वगैरह बताए हुए हैं। और आज आपको बता रहा हूँ कि क्लॉक की सेटिंग हम कैसे कर सकते हैं। होता क्या है देखिए, अब यहाँ पर जो क्लॉक दिखा रहा है यहाँ पर देखिए ये गलत टाइम दिखा रहा है। अभी जो टाइम हो गया वो नौ बज के उनचास मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पर ये गलत टाइम दिखा रहा है, साथ में दिखा रहा है पीएम। तो कैसे सेटिंग करेंगे उसकी, जैसे ये देखिए यहाँ पर क्लॉक का बटन है, क्लॉक को प्रेस करते ये ब्लिंक करने लगेगा। ब्लिंक करने के बाद क्या ये प्लस और माइनस से हमने यहाँ पर सेटिंग करनी है। देखिए ये यहाँ पर मिनट्स बढ़ रहे हैं। होता क्या है, कई लोग सोचते हैं कि ये मिनट अलग से सेटिंग होती है और घंटे अलग से सेटिंग होती है, ऐसा नहीं है। अगर आप इसको प्रेस करते रहोगे, लॉन्ग प्रेस कीजिए, देखिए अपने आप घंटे भी चेंज हो रहे हैं। यहाँ पे जो भी आपकी टाइमिंग है वो आराम से आप सेटिंग कर सकते हैं। माइनस करेंगे तो वो माइनस में चल पड़ेगा ये ये देखिए प्लस करेंगे तो आगे बढ़ जाएगा, माइनस करेंगे तो बैक साइड चल पड़ेगा ये। तो अभी मैं आपको आ, सेटिंग करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर हमने जस्ट सिंपल क्या करना है, देखिए यहाँ पर नौ बज गए, ठीक है। मेरे पास यहाँ पर टाइम हो चुका है, सॉरी यहाँ पर आठ बजकर पचास मिनट हो गए हैं। तो मैं इसकी सेटिंग कर लेता हूँ आठ बजकर पचास मिनट के लिए। तो क्लॉक की सेटिंग इसी तरीके से होगी, चाहे कोई भी वो रिमोट है। अगर आपके पास वोल्टास का है, चाहे blue star का है, चाहे हिटाची का है या किसी दूसरे ब्रांड का है, तो आप इस तरीके से उसमें सेटिंग कर सकते हैं। होता क्या है, हम सेटिंग तो कर लेते हैं, देखिए जैसे ये मैंने सेटिंग कर दिया और दोबारा से मैं इसको क्लॉक को प्रेस कर दूंगा तो यहाँ पर क्लॉक की जो सेटिंग है वो सेव हो गई है। देखिए यहाँ पे आठ बजकर पचास मिनट यहाँ पे हो चुके हैं, ठीक है। और मैंने जैसे ही क्लॉक के प्रेस किया तो ये सेव हो गया। तो उसके बाद क्या रहता है कि कई लोग कई लोग सोचते हैं कि हमारी जो क्लॉक की सेटिंग है वो बड़ी मुश्किल है, या कई बार लोग ऐसा करते हैं क्लॉक का बटन प्रेस कर लेते हैं, उसके बाद रिमोट के बटन वगैरह काम नहीं करते, तो इसका भी काफ़ी सारा इशू रहता है। वो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि अगर क्लॉक का बटन प्रेस करते हैं यहाँ पे तो क्लॉक ब्लिंक करता है, तो ये टेम्परेचर के लिए यूज नहीं होगा। फिर ये देखिए ये आपके क्लॉक सेटिंग के लिए आपने क्लॉक का बटन दोबारा से प्रेस कर देना है तो फिर आपका टेम्परेचर भी कम ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आया कमेंट कर दीजिए, मैं आपको दोबारा प्रॉपर वे से बता दूंगा, आपके कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा। तो वहाँ पे जाकर आप इसकी सेटिंग रिमोट में कर सकते हैं कि हम क्लॉक की सेटिंग कैसे करें रिमोट में। एक चीज़ और थी कि कई बार हम क्या करते हैं, क्लॉक की सेटिंग हमने कर ली, लेकिन उसके बाद हम रिमोट के सेल निकाल के दोबारा फिर डालते हैं कभी यूज करके, तो वो दोबारा फिर रीसेट हो जाता है। तो जब अगर आप चाहते हो कि मैंने क्लॉक की सेटिंग की है तो सेल मत निकालिए जो रिमोट के हैं, उससे टाइमिंग रीसेट हो जाता है, पूरा रिमोट ही रीसेट हो जाता है एक, एक हिसाब से, तो वो दोबारा फिर सेटिंग करनी पड़ती है। तो सेल कोशिश करिए रिमोट के अंदर रखिए, आपको हर टाइम ये प्रॉपर टाइम दिखाता रहेगा। देखिए यहाँ पर आठ बज के बावन मिनट ए एम दिखा रहा, देखिए, ठीक है। सो इस तरीके से हम क्लॉक की सेटिंग कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना यार, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो नई वीडियो के साथ मिलते रहेंगे। अगर आपको किसी भी चीज़ की दिक्कत आती है तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उसके रिगार्डिंग आपको वीडियो बना के दे दिया करूँगा। सो मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you.